जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है इब्रानियों की पुस्तक, उसका बारहवां अध्याय और उसका बारहवां और तेरहवां पद। वचन कहता है, इसलिए शिथिल हाथों और निर्बल घुटनों को सबल बनाओ और अपने पैरों के लिए सीधे मार्ग बनाओ, जिससे कि वो अंग जो लंगड़ा है जोड़ से ना उखड़े वरन चंगा हो जाए। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। परमेश्वर की इच्छा है कि हम पूरी तरीके से चंगाई पाएं। परमेश्वर की इच्छा है कि हम पूरे मन और शरीर दोनों की चंगाई पाएं। लेकिन परमेश्वर ने हमारी आत्मा का उद्धार किया है। जब हमने प्रभु यीशु पर विश्वास किया, हमारी आत्मा का उद्धार हुआ है। लेकिन दोस्तों, हमारा शरीर और हमारा प्राण अभी तक उनका उद्धार नहीं हुआ है। इसलिए वचन यहां बताता है कि हमें अपने शिथिल हाथों और निर्बल घुटनों को सबल बनाना है और अपने रास्तों को समतल बनाना है। जंगल में एक आवाज उठी और यूहन्ना बपतिस्मा वाले ने आवाज उठाई और चीख कर कहा, बुलाया कि प्रभु के लिए मार्ग समतल करो, तैयार करो, उसके पद सीधे करो। जहां पर हमें चलना है, जिन रास्तों पर चलना है वो उबड़ खाबड़ हैं, वो शैतान के बनाए हुए रास्ते हैं और उन रास्तों को हमें परमेश्वर के लिए समतल बनाने हैं, अपने लिए समतल बनाने हैं। जिस आत्मा का उद्धार परमेश्वर ने किया है, उस आत्मा, उस आत्मा का, उस आत्मा को लेकर चलने के लिए हमारे घुटने सबल हों, हमारे हाथ शक्तिशाली हों, और वो हाथ और वो घुटने हमारी प्रार्थना का हथियार है। हमारी प्रार्थना का हथियार है दोस्तों। जब हम उन घुटनों और हाथों का इस्तेमाल प्रार्थना के जरिए करते हैं, प्रभु को ढूंढने के लिए करते हैं, प्रभु के चरणों में समर्पित होने के लिए करते हैं, तो वो घुटना हमें ज्ञान देता है। वो घुटना हमारा, हमारा, हमारा समर्पण, हमारा समर्पण जो प्रभु के लिए है, वो घुटने की प्रार्थना, वो प्रभु के लिए समर्पण हमारा पैदा करता है, वो दिखाता है, वो प्रस्तुत करता है। दोस्तों याद करिए, एसाब ने अपने एक वक्त के भोजन के लिए अपने पहलौठेपन के अधिकार को बेच दिया था और उसके बाद उसने आशीष पानी चाहिए, लेकिन उसे आशीष नहीं मिली। वो रोता रहा, लेकिन वो पश्चाताप के लिए वक्त नहीं पा पाया। हालेलुया। तो परमेश्वर आपको पूरी तरीके से चंगाई देना चाहता है। सिर्फ शरीर की चंगाई देना नहीं चाहता है, वो आपको मन की चंगाई देना चाहता है। याद करिए उस नामान कोढ़ी को जो सीरिया का सेनापति था, वो कोढ़ से ग्रसित था, लेकिन जब वो एलिसा के पास आया तो एलिसा ने कहा कि तुम अपने घमंड के वस्त्रों को उतारो, तुम घमंड के वस्त्रों को उतारो और यरदन नदी में सात बार डुबकी लगाओ। परमेश्वर चाहता था कि तू दीन बन, तू निम्न बन, तू झुकना सीख, तू अहम का वस्त्र उतार और यही शिक्षा परमेश्वर हमें देता है। और जैसे नामान ने सात बार डुबकी लगाई, वो मन और तन से पूरी तरीके से शुद्ध हो गया, पूरी तरीके से चंगा हो गया। इसलिए पौलुस नबी हमें रोमियो के पत्री बारह में सिखाता है कि परमेश्वर के उस दया का स्मरण दिलाता है कि उसकी दया हमेशा याद रखो मेरे भाई, और अपने शरीर को पवित्र और ग्रहण योग्य बलिदान बनाकर परमेश्वर के सामने प्रस्तुत करो। यही हमारी आत्मिक आराधना है। हमारी आत्मिक आराधना, हमें उस आत्मा को जिसका हमारा उद्धार हुआ है उसको लेकर चलना है, और उसके लिए हमारे शिथिल हाथ और हमारे घुटने, उनको बल मिले, उनके लिए बल चाहिए। इसलिए Bible कहती है कि ये शरीर हमारा अपना नहीं है, हम प्रभु के हैं, हम प्रभु के मोल लिए हुए हैं। इसलिए जब हम वचनों पर चलेंगे, जब हम वचनों को समझेंगे, जब हम पूरी तरीके से वचनों के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे, तो जिस, जिस प्राण का उद्धार नहीं हुआ है वो प्राण आत्मा के साथ चलने लगेगा, वो शरीर आत्मा के साथ चलने लगेगा। यही परमेश्वर चाहता है कि जब तक प्रभु ना आ जाए बादलों पर, तब तक हमें उसके वचनों के अनुसार अपने जीवन को बिताना है, ताकि उद्धार की हुई आत्मा के साथ साथ हमारा प्राण और हमारा शरीर भी साथ साथ चले। आइए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर इस वचन के लिए, इस दिन के लिए। हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर सुनने वाले हर भाई बहन के लिए जिनका उद्धार हुआ है या जो उद्धार पाना चाहते हैं, परमेश्वर उनकी मदद करिए परमेश्वर, ताकि वो वचनों को समझें, वचनों की कीमत को जाने, वचनों की गहराई को समझें, उस बुद्धि को पाएं जो आप देना चाहते हैं। इनके हाथ और इनके घुटने पूरी तरीके से सबल हो जाएं। घुटनों के द्वारा परमेश्वर उस ज्ञान को प्राप्त करें, उस प्रार्थना को प्राप्त करें जो आप देना चाहते हैं, ताकि आपकी बाट जो हो सके और आपके करीब आ सके। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से सुबह के लिए आशीष मांगता हूं, धन्यवाद देता हूं। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की है। मैं।